अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आज की वीडियो में हम neckdesign बनाएंगे, जिसके लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर ले लिया है। इसकी लंबाई 9 इंचज़ और चौड़ाई भी 9 इंचज़ है। और अब हम इसको बीच से फोल्ड कर लेते हैं और इसकी जो स्टिकी साइड है वो हम अंदर की साइड रखेंगे और बाहर हम इस पर मार्किंग करेंगे। बीच से फोल्ड करने के बाद अब हम इसको मेज़र कर लेते हैं। 3.2 इंचज़ पर हम गले की चौड़ाई के लिए मार्क करेंगे और इसकी जो गहराई है वो हम 7 इंचज़ पर मार्क करेंगे और 5 इंचज़ पर हम यहाँ पर मार्क करेंगे। और अब हम इसको स्केल से लाइन ड्रॉ करते हैं, एक बॉक्स बना लेंगे और फिर उसके बाद हम इसको शेप देंगे। ये देखिए, अब हम इसको यहाँ राउंड शेप दे लेंगे और यहाँ पर हाफ इंचज़ पर मार्क करेंगे। ये देखिए, राउंड शेप दे ली है और ये जो हाफ इंचज़ हाफ इंचज़ पर मार्क किया है इसको मैं एक वी शेप दे लूँगी और ये वन वन इंचज़ पर हम यहाँ पर मार्क करेंगे और फिर इन मार्किंग को हम आपस में मिला देंगे। ये देखिए, इस तरह से करने के बाद हम अब हम नेक की कटिंग कर लेते हैं। इतने जल्दी जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब ये देखिए, हमारे पास इस तरह से गले की शेप आ गई है। अब हम इसको एक कपड़े पर पेस्ट करके थोड़ा-थोड़ा साइडों में मार्जिन छोड़ करके हम इसको इस तरह से स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए, फोल्डिंग के लिए मैंने इस पर जहाँ पर इसमें कर्व है वहाँ पर एक छोटा सा कट लगा लिया है जिससे ये फोल्डिंग में आसानी रहे। अब इस तरह से करने के बाद इसको हम बीच से फोल्ड करेंगे और कैंची से छोटा सा कट लगा लेंगे। इस तरह से देखिए, अब हमने कमीज़ की सीधी साइड ली है और इसको यहाँ पर पिन अप करके इसके बिल्कुल बुकरम के साइड साइड में हम स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से स्टिच लगा करके अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए इसकी कटिंग करेंगे। उससे पहले पिन रिमूव कर देते हैं। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ करके मैंने इसकी कटिंग कर ली है और अब हम इसमें छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे और ये कट्स लगा करके अब हम इसको कमीज़ की उल्टी साइड की तरफ फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं और इसके जो नेक के कोने हैं उसको हम कैंची से इस तरह से कर लेंगे ताकि ये अच्छे से फोल्ड हो जाएं। अब ये देखिए, मैंने प्रेस कर दी है, इस पर प्रेस करके आपको दिखाया है। अब इस पर मैं डिज़ाइन बनाने के लिए जो इसकी स्टिचिंग लेंथ है उसको मैं डबल एस पर करूँगी और इस तरह से डी सेलेक्ट करूँगी जो मुझे स्टिच लगानी है। और अब हम इसके बिल्कुल किनारे किनारे यहाँ पर जो हमारी मशीन से पैटर्न बनेगा वो इस तरह से बनेगा। और इसके लिए मैंने मजेंटा कलर की जो है इस पर रील लगाई है, मतलब जो मुझे इस पर स्टिच लगानी है वो मैं थोड़ा सा कंट्रास्ट थ्रेड लेकर लगा रही हूँ जिससे वो अच्छा लगे। तो उसके लिए मैंने इस पर मजेंटा कलर की जो है वो धागा यूज़ किया है। ये देखिए इस तरह से एक लाइन मैंने लगा ली है। अब मैं इस पर दो लाइनें और लगाऊंगी। यहाँ से इसकी प्लेट्स को इस तरह से उठा लेते हैं और फिर से यहाँ पर हम स्टिच लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से करते हुए हमारा एक बहुत अच्छा जैसे एम्ब्रॉयडरी की तरह एक डिज़ाइन बनकर आ जाएगा। ये मैंने तीनों, तीन बार स्टिच लगाई है इसमें इसमें बड़ा प्यारा सा ये डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। अब मेरे पास ये एक पैच रखा हुआ था, इस पैच की हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल कैंची से किनारे मिलाते हुए हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये मैंने पूरी इसकी कटिंग कर ली है। वैसे तो इसमें से बिल्कुल धागे वगैरह नहीं निकल रहे, लेकिन अगर आपको ऐसा लगे कि किसी जैसे पैच में से इस तरह निकलते हैं धागे वगैरह, तो आप इस तरह ये ले सकते हैं। जैसे कोई अगरबत्ती हुई या एक मॉर्टिन वगैरह आती है, उसके कोने से हम इसको उससे जला करके इसके कोने लगाएंगे तो उसके एजेस जो हैं वो निकलेंगे नहीं। इस तरह से रखने के बाद मैं इसको सबसे पहले तो ये फैब्रिक ग्लू से पेस्ट कर दूंगी, जिससे जब मैं इस पर स्टिच लगाऊंगी तो ये बिल्कुल भी ना तो हिलेगा और इसे लगाने में बड़ी फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए इस तरह, और इसको मैं दो थ्रेड से ही लगाऊंगी। अब ये देखिए मैं इसको पैच लगाने के लिए इसकी जो लेंथ है वो मैंने वन और टू के बीच में करी है स्टिच लेंथ, और जो मैंने आ, ये जो डिसाइड किया है ये मैं जिगजैग से लगाऊंगी सी और बी के बीच में। इस तरह से मैंने इसको रखा है। और जब मैं इस पर मजेंटा कलर के जो ये फूल हैं इस पर मैं ये पैच करूंगी तो मैं मजेंटा कलर की ही थ्रेड लेकर के करूंगी। और जब मैं इसकी जो लीफ वगैरह पर स्टिच लगाऊंगी तो मैं फिर ग्रीन कलर के थ्रेड से ही स्टिच लगाऊंगी। ये देखिए पहले मैं इसको पिंक कलर के थ्रेड से कर लेती हूँ। अब ये मैं इसकी जो पत्तियों में कलर लगाती हूँ ये मैं ग्रीन कलर ही लगा रही हूँ। इससे ये हमारा बिल्कुल हम किनारे किनारे जब ये लगाएंगे बड़े अच्छे से हमारा ये पैच लग जाएगा। इस तरह से कोई भी आप इस अपनी जो कुर्ती का डिज़ाइन बना सकते हैं। बड़ा अच्छा सा हमारा ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़। Thank you.